Techy Pawan Academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएं।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। आज का टॉपिक है विदेशी मुद्रा की पूर्ति के घटक। इसी को विदेशी मुद्रा की पूर्ति के स्रोत भी कहा जाता है। कहने का मतलब इस टॉपिक में ये जानने का प्रयास करेंगे कि विदेशी मुद्रा हमें कैसे मिलती है। सारा खेल इसी चीज का है इस टॉपिक में। तो आइए देखते हैं इस टॉपिक को।
स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है विदेशी विनिमय पूर्ति के घटक अथवा विदेशी विनिमय या विदेशी मुद्रा की पूर्ति के स्रोत। देखते हैं इस टॉपिक को। विदेशी विनिमय पूर्ति के घटक का मतलब है कि हमें विदेशी मुद्रा कैसे प्राप्त होती है, विदेशी मुद्रा हमें कैसे मिलती है, उसे ही विदेशी विनिमय पूर्ति के घटक या विदेशी विनिमय पूर्ति के स्रोत कहा जाता है। तो हमें कैसे कैसे मिलती है विदेशी मुद्रा? देखिए, पहला अंतर्राष्ट्रीय ऋण, लोन फ्रॉम फॉरेन। अंतर्राष्ट्रीय ऋण विदेशी मुद्रा के रूप में ही लिए जाते हैं, जिससे हमें विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। हम विदेशों से, आईएमएफ से, वर्ल्ड बैंक से या किसी भी दुनिया के किसी भी संस्थान से या देश से ऋण लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय ऋण, तो वो हमें विदेशी मुद्रा के रूप में प्राप्त होते हैं। तो ऐसे मिलती है हमें विदेशी मुद्रा, पहला तत्व। दूसरा तत्व विदेशी निवेश से, फॉरेन इन्वेस्टमेंट से। विदेशी लोग जब भारत में निवेश करते हैं तो उसे हम विदेशी निवेश कहते हैं और उससे हमें क्या प्राप्त होती है? विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। विदेशी लोग भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश भी करते हैं और विदेशी संस्थागत निवेश भी कर सकते हैं। विदेशी जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है उसे क्या कहा जाता है? प्रत्यक्ष विदेशी निवेश वो निवेश होता है जब विदेशी लोग भारत की भौतिक परिसंपत्तियों में, भारत के प्लॉट्स, परिसंपत्तियां, असेट्स, मशीनों में, फैक्ट्री में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसे हम प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं। और जब विदेशी लोग भारत के शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो उसे हम एफआईआई या विदेशी संस्थागत निवेश कहते हैं। तो इन दोनों तरीकों से भी हमें विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। फिर है तीसरा पॉइंट, निर्यात करने से, फ्रॉम एक्सपोर्ट्स। भारत संपूर्ण विश्व में बहुत सारी वस्तुओं का और सेवाओं का निर्यात करता है। तो वस्तुओं और सेवाओं का निर्यात करने के बदले में उसे जो भुगतान प्राप्त होता है उससे भी विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है। अगर हमने अमेरिका को कोई सामान बेचा है तो बदले में अमेरिका हमें क्या देगा? अमेरिकन डॉलर देगा। तो ऐसे हमें विदेशी मुद्रा मिलती है। नंबर चार, विदेशियों द्वारा प्रत्यक्ष खरीद से, डायरेक्ट परचेज बाय फॉरेनर्स।
विदेशी लोग भारत में पर्यटकों के रूप में भी आते हैं और चिकित्सा जांच के लिए भी आते हैं और यहाँ आकर वो क्या करते हैं, प्रत्यक्ष रूप से वस्तुएं खरीदते हैं और सेवाएं खरीदते हैं, जिसके भुगतान के रूप में हमें क्या मिलती है, विदेशी मुद्रा। अब आप ये कंफ्यूज मत हो जाना कि सर अगर अमेरिकी व्यक्ति यहाँ आकर कोई सामान सब्जी खरीदता है तो क्या वो डॉलर देगा सब्जी वाले को? बिल्कुल नहीं, वो लाएगा डॉलर अपने देश से, लेकिन हमारे बैंकिंग सिस्टम के माध्यम से वो डॉलर को किस में कन्वर्ट कराएगा, रुपए में, और रुपए से वो फिर बाजार में जाके सामान खरीदता है। ठीक है। फिर पांचवा पॉइंट है विदेशों से अनुदान और दान के रूप में। अनुदान का मतलब होता है जब कोई देश हमें सस्ते में ऋण दे, बहुत ज्यादा सस्ते में ऋण देता है तो उसे हम अनुदान कहते हैं, सहायता राशि कहते हैं, जिसे हम वापस लौटाते हैं। लेकिन दान के रूप में मिली हुई रकम को कभी लौटाया नहीं जाता। दान अक्सर कब दिया जाता है, जब कोई भूकंप या कोई त्रासदी आ जाती है, तब दूसरे देश हमारी मदद करते हैं। तो विदेशी लोग भारत को अनुदान और दान के रूप में जो राशि देते हैं उससे भी हमें विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। तो ये कुछ तरीके हैं, ये पांच तरीके जो मैंने बताए कि विदेशी मुद्रा हमें कैसे प्राप्त होती है। इसी को विदेशी विनिमय पूर्ति के घटक या विदेशी विनिमय या विदेशी मुद्रा की पूर्ति के स्रोत कहा जाता है। छोटा टॉपिक था, एक अच्छा टॉपिक था। चैनल अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर Subscribe करें। बहुत बहुत धन्यवाद।